नमस्कार, मैं राहुल कुमार और आप देख रहे हैं SAFAR SACH। SAFAR SACH में एक बार फिर से आप सबों का स्वागत है। जैसा कि आप देख सकते हैं, अभी हम लोग रांची से करीबन 25 किलोमीटर दूर एक गांव में हैं और उस गांव का नाम हथवाल है। उस गांव का नाम हथवाल है। करीबन अ, और मांझी ब्लॉक चौक से 5-7 किलोमीटर की दूरी पर है। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारे साथ अ, मौजूद हैं एक खास शख्सियत से मिलाना चाहूँगा आप सबों का, उन सबों का उन सबों का स्वागत कीजिए और मैं बातचीत करूँगा उनसे, उनसे जानने की कोशिश करूँगा इनकी जो बेटी है होली में भी नहीं आई घर और उस दौरान ये अभी ट्रेनिंग पीरियड में है ना, ट्रेनिंग पीरियड में है। उस दौरान अभी ट्रेनिंग पीरियड में भी हैं, जो कि करीबन कितना मेडल ला चुकी है सर अभी तक हमारे राज्य के लिए? सात मेडल ला चुकी है हमारे झारखंड राज्य के लिए, तो गौरवान्वित करने वाली बात है जो कि सात मेडल ला चुकी हैं और होली जैसे त्यौहार में भी अभी तक अपने घर नहीं आई है और ट्रेनिंग पीरियड में है। सर अ, मैं जानने की कोशिश करूंगा कि होली में भी क्यों नहीं आई आपकी बेटियां?
वहाँ से उनको छुट्टी नहीं मिला, ट्रेनिंग चल रहा है उनका। कोचेज बोले कि अभी आपको तैयारी करना है बहुत सा, इसलिए उनको छुट्टी नहीं मिला।
अच्छा, तो मैं ये जानने की कोशिश करूंगा सर, क्या आप लोगों को होली में वो अ, बिटिया इसलिए नहीं आई क्योंकि ट्रेनिंग के दौरान अभी ट्रेनिंग पीरियड में है, सही?
जी जी सही।
और माता जी आपका नाम क्या हुआ?
मैना देवी।
मैनो देवी। एक माँ होने के नाते भी एक बेटी होली जैसे त्यौहार में नहीं घर आई, आप जान सकती हैं कि कितनी कड़ी मेहनत और कड़ी परिश्रम कर रही हैं बेटी। क्या कहना चाहेंगे उसके बारे में आप?
बहुत अच्छा।
बहुत अच्छा। जैसा कि हम कई इंटरव्यूज़ में देख चुके हैं इनके घर के बारे में भी, इनके घर के दशा के बारे में, क्या आप लोगों की कोई सरकार से अभी तक ल- लाभ मिल चुका है? कोई तरह का रकम आप लोगों को मिला है सपोर्ट के लिए?
नहीं, अभी तक तो नहीं मिला है, लेकिन ये पहले जो पीएम आवास मिला है, ये आवास पीएम आवास बनाए हैं इसको।
अच्छा, ये पीएम आवास है, ये आप देख सकते हैं पीएम आवास है। और अ, ये जैसे कह रहे हैं कि अभी तक हम हमें सरकार से कोई आर्थिक रूप से मदद नहीं मिल चुका है, मिल पाया है। अ, ये क्या सही है?
जी जी।
तो आप क्या कोई सरकार से कोई आपकी अ, आशा है कि हमें मदद मिले हमारी बिटिया को लेकर के?
देखिए, सरकार से तो सभी को मदद मिलना चाहिए और उम्मीद भी रखते हैं कि कभी ना कभी मिले तो अच्छा होगा।
बिल्कुल, जैसा कि ये बता रहे हैं कि मदद मिलना ही चाहिए। और मैं ये सर जानने की कोशिश करूंगा कि होली जैसे त्यौहार में आप अपने बेटी को नहीं बुलाए, आप लोगों को मन नहीं करता कि मेरी बेटी हम लोगों के पास रहे और अ, साथ में खेले, साथ में रहे? होली जैसा त्यौहार है, फिर तो ट्रेनिंग का लगा रहता है, तो क्या ऐसा कुछ मान्यता मानते हैं सर आप?
नहीं, वो बात नहीं है, वो तो रहेगी ही, यहाँ आएगी ही, लेकिन अभी उसका ट्रेनिंग पीरियड चल रहा है ना, बीच में हम लोग डिस्टर्ब नहीं करना चाहते हैं उसको।
अभी हम जैसे यहाँ पे आए हैं, उसके पहले आप क्या कर रहे थे? मैं दर्शकों को बताना चाहूँगा, आप उसके पहले अभी क्या कर रहे थे?
खेत में काम कर रहे थे हम।
खेत में। खेत में सर आप क्या करते हैं, किस तरह का आप किसानी करते हैं?
देखिए, जो सीजनली फ़सल लगाते हैं, अभी तो बारी उरी में कद्दू उद्दू लगाएँगे तो अभी नहीं लगाए हैं।
अच्छा।
तो और दो चार दिन में लगा लेंगे। जोत के तो तैयार किया हुआ है, सामने दिख रहा, दिखाई दे रहा है बारी।
अच्छा अच्छा। आप अच्छा आपके पास कुल कितने ज़मीन है अभी तक? आसपास ज़मीन होगा ना सर, डेढ़ एकड़ के आसपास। और उसी डेढ़ एकड़ के को लेकर के ये अपने जीविका चलाती हैं, उसी पे खेती करते हैं। और इसके अलावा कुछ काम करते हैं सर आप?
नहीं, इसका अलावा तो कभी काम नहीं कर रहे हैं।
और मैं माँ जी से जानना चाहता हूँ, क्या माँ जी आप इसके अलावा और कुछ काम करती हैं या फिर केवल आप गृहिणी में ही काम करती हैं? आप खाना बनाती हैं या कुछ ऐसे ही करती हैं या कुछ इसके अलावा कुछ दूसरा काम आप करती हैं?
नहीं। बाज़ार बेचे खोचे सब्ज़ी उब्जी।
तो जो सब्ज़ी
अच्छा, सब्जी बेचती हैं आप। किस तरह का सब्जी बेचती हैं? अपने घर में उगाई हुई या फिर मार्केट से खरीद के?
नहीं बार अथी बारी ने उपजाए।
अपना खुद का उपजाया हुआ सब्जी बेचती हैं, है ना?
बारी ने करके।
अच्छा। आप लोगों के कितने कुल कितने संतान हैं आपके?
तीन बेटी और एक ठो बेटा।
तीन बेटी और एक बेटा है। इसके इसके बाद और अपनी छोटी बेटी, ये कौन सी बेटी है जो आपकी कुश्ती में अभी चैंपियन का तैयारी और दूसरे लड़ने के लिए कर रही है? वो कौन, क्या मंझली है कि बड़की है छोटकी?
मंझली।
मंझली है। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये इनकी मंझली बिटिया है और मंझली बिटिया हमारे राज्य के लिए, हमारे झारखंड राज्य के लिए अभी तक सात मेडल ला चुकी है और और प्रिपरेशन में लगी हुई हैं। तो इनके लिए और कुछ विशेष नहीं कहना चाहेंगे, आप लोग को दिखाएंगे कि अंदर इनका क्या स्थिति है और ये क्या सरकार से मांग करती है, उनके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, अभी हम चंचला कुमारी की घर में अंदर जा रहे हैं और दिखाने की कोशिश करेंगे कि उनका घर का स्थिति क्या है और उनसे जानने की कोशिश करें, उनके गार्जियन से जानने की कोशिश करेंगे कि उनका स्थिति क्या है और वो कैसे इसी स्थिति के बावजूद दूर दूर दूसरे दूसरे राज्यों में ट्रेनिंग को जा रही हैं और हमारे राज्य के प्रति इतना सोच वो रही हैं। और मैं बातचीत करूंगा, जैसा कि सर आप अभी तक देख रहे हैं ये घर प्लास्टर भी नहीं हुआ है, क्या कहीं ना कहीं रीज़न यही रहा होगा कि बिटिया को ट्रेनिंग के दौरान पैसे की ज़रूरत होगी, इसलिए या ये इस छोड़ इसको छोड़ के बिटिया को ट्रेनिंग में पैसे लगे, इसलिए शायद आप प्लास्टर नहीं करवाएं?
नहीं, वो बात नहीं है। 2016 में उसका चयन हुआ था जो झारखंड गवर्नमेंट और सीसीएल मिला करके एक अकादमी चलाया था खेलगांव में।
जी जी जी।
उसमें उसका ट्रायल हुआ था 2016 में और उसका चयन वहीं हुआ और उसके बाद में वो हॉस्टल में रहने लगी, सारा खर्चा हॉस्टल पूरा था हम।
हॉस्टल में कहाँ, रांची में रहती थी कि या अलग राज्य में?
खेल खेल गाँव में रहती थी।
अच्छा, खेल गांव में हॉस्टल में रहती थी।
जी।
और जैसा कि खेल गांव में ट्रेनिंग हो रहा था कि वहाँ पे मैच हुआ था?
उसका ट्रेनिंग हुआ था, उनको ट्रायल तीन महीना दिया गया था, जिसमें उसको कोच लोग छाँटे कि ये कुश्ती लायक है और उसको कुश्ती में रखा गया।
अच्छा, कोच लोग से छाटे हुए, उसके बाद उनको कुछ। ऐसा कि आप देख पा रहे हैं अभी हम चंचला बिटिया के घर में हैं और उस घर का स्थिति भी देख सकते हैं। हम सरकार से विनती करते हैं कि कहीं ना कहीं चंचला बिटिया की सपोर्ट करें। कही जाने वाली चंचला कुमारी के घर में हम अभी तक देख रहे थे और उन्हीं के बारे में जान रहे थे। और मैं सरकार से दरख्वास्त करता हूं कि कहीं ना कहीं हमारी झारखंड की बिटिया को सपोर्ट करे और मैं श्री हेमंत सोरेन जी से अनुरोध भी करता हूं कि उनकी सपोर्ट करे और हमारे देश के लिए और अन्य मेडल लेके आए। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।